नमस्कार, Absolute Spoken English Wardha में मैं PravinSir आपका स्वागत करता हूं और आप देख रहे हो Advance English Vocabulary सीरीज, जिसमें हम सीखते हैं मोस्ट Important English verbs. तो चलिए शुरू करते हैं। आज के हमारे वर्ब्स है Beseech, Betray, Bid. देखते हैं Beseech. Beseech का मतलब होता है हाथ जोड़ना, विनती करना। Don't do it, I beseech you. ऐसा मत करो, मैं तुम्हारे आगे हाथ जोड़ता हूं भैया please. Don't do it, I beseech you. ऐसा मत करो, मैं तुम्हारे आगे हाथ जोड़ता हूं। Forgive Rahul, we beseech for him. Rahul को माफ कर दो, हम उसके लिए हाथ जोड़ते हैं। Rahul नादान है, गलती हो गई, माफ कर दो। Forgive Rahul, we beseech for him. Rahul को माफ कर दो, हम उसके लिए हाथ जोड़ते हैं। She beseeched me, that's why I forgave her. उसने मेरे आगे हाथ जोड़े थे, इसीलिए मैंने उसको माफ कर दिया। हाथ जोड़े, विनती की, बोला ठीक है चल जा। She beseeched, beseech का पास्ट टेंस होता है beseeched. She beseeched me, that's why I forgave her. उसने मेरे आगे हाथ जोड़े थे, इसीलिए मैंने उसको माफ कर दिया। नेक्स्ट, Betray मतलब विश्वासघात करना या धोखा देना। Sonam can betray you. Sonam तुम्हें धोखा दे सकती है। Sonam तुम्हारा विश्वासघात कर सकती है। Sonam बेवफा है। Sonam can betray you. Sonam तुम्हें धोखा दे सकती है। I will never betray you. मैं कभी भी आपका विश्वासघात नहीं करूंगा, यकीन करो मेरा। I will never betray you. मैं कभी भी आपका विश्वासघात नहीं करूंगा। Why did you betray me? आपने मेरा विश्वासघात क्यों किया? विश्वास किया मैंने आप पर, लेकिन आप। Why did you betray me? आपने मेरा विश्वासघात क्यों किया? जवाब दो।
Next, bid मतलब बोली लगाना। जब भी किसी वस्तु की नीलामी होती है तो लोग उसे खरीदने के लिए दाम बोलते हैं, उस वस्तु की कीमत लगाते हैं। जैसे कोई बोलता है एक लाख, एक लाख दो, दो लाख, तीन लाख, तीन लाख दो, चार लाख। इस तरह से दाम लगाने को इंग्लिश में कहते हैं bid. I can bid anything for this home. मैं इस घर के लिए कुछ भी बोली लगा सकता हूँ। ये घर मेरा सपना है, हमारी विरासत है। I can bid anything for this home. मैं इस घर के लिए कुछ भी बोली लगा सकता हूँ। We are bidding against Ambani. भैया Ambani है और हम हैं, हम Ambani के खिलाफ बोली लगा रहे हैं। हम बोलते हैं पांच रुपए, वो बोलता है एक करोड़, ऐसा है। We are bidding against Ambani. हम Ambani के खिलाफ बोली लगा रहे हैं। How much can you bid? तुम कितनी बोली लगा सकते हो, बताओ तुम्हारी औकात क्या है। How much can you bid? तुम कितनी बोली लगा सकते हो। इस तरह से इंग्लिश के नए नए वर्ड सीखने के लिए और अपने ज्ञान को बढ़ाने के लिए चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों को और परिवार को भी इंग्लिश सीखने में हेल्प करो। इस वीडियो को सभी के साथ शेयर करो। Thank you so much.